नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ करेले के फ़ायदों के बारे में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। करेले का नाम सुनते ही कड़वेपन का ख्याल आ जाता है। हरे या गहरे हरे रंग की इस सब्जी का स्वाद भले ही मन को न भाए, पर इसमें ढेरों एंटीऑक्सीडेंट और ज़रूरी विटामिन पाए जाते हैं। करेले का सेवन हम कई रूपों में कर सकते हैं। हम चाहे तो इसका जूस पी सकते हैं, अचार बना सकते हैं या फिर इसका इस्तेमाल सब्जी के रूप में कर सकते हैं। करेले में प्रचुर मात्रा में विटामिन ए, बी और सी पाए जाते हैं। इसके अलावा beta carotene, lutein, iron, zinc, potassium, magnesium और मैंगनीज जैसे पाए जाते हैं। कई लोग कड़वा होने के कारण करेले को खाना पसंद नहीं करते, लेकिन यह शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। स्वस्थ रहने के लिए खट्टे मीठे कसीले तीखे रस की ज़रूरत होती है, उसी तरह कड़वे रस की ज़रूरत भी शरीर को होती है। स्वस्थ शरीर के लिए रस की उचित मात्रा की ज़रूरत होती है। इसमें से किसी भी रस के अभाव होने पर शरीर में विकार उत्पन्न हो जाते हैं। मनुष्य के लिए करेला परम हितकारी और औषधीय गुणों का भंडार है। भूख को बढ़ाकर करेला हमारी पाचन शक्ति को सुधारता है। गर्मी में उत्पन्न विकारों पर शीतल होने के कारण यह शीघ्र लाभ करता है। आज हम आपको करेले के फायदों के बारे में बताएंगे। अब फ्रेंड्स, जानते हैं कि ऐसे कौन से फायदे हैं जिससे आपके शरीर को लाभ पहुंच सके। पहला फायदा है मधुमेह। करेला मधुमेह में रामबाण औषधि का काम करता है। करेले के टुकड़ों को छाया में सुखाकर पीसकर महीना पाउडर बना ले। रोजाना सुबह खाली पेट एक चम्मच पाउडर का पानी के साथ सेवन करने से लाभ मिलता है। एक चौथाई कप करेले के रस में समान मात्रा में गाजर का रस मिलाकर पीना फायदेमंद होता है। 10 ग्राम करेले के रस में शहद मिलाकर रोजाना पीने से मधुमेह नियंत्रित रहता है। 10 ग्राम करेले के रस में 6 ग्राम तुलसी के पत्तों का रस मिलाकर रोज़ सुबह खाली पेट पीना लाभकारी होता है। एक करेले को एक कप पानी में अच्छी तरह उबाल लीजिए और उसे पी जाइए। आप इसमें हरे सेब का रस, आंवले का रस या 2-3 चुटकी हींग मिलाकर पी सकते हैं। रोजाना 5 ग्राम करेले का रस पीते रहने वाले लोगों को डायबिटीज़ में लाभ होता है। अगर आप डेली करेले का जूस पीते रहेंगे तो इससे आपकी शुगर की बीमारी ख़त्म हो जाएगी। अगले नंबर पे आता है त्वचा रोग।
करेला रक्त शोधक होता है। चर्म रोगी को भी यह लाभ पहुंचाता है। फोड़े फुंसी तथा अन्य चर्म रोगों पर करेले का रस लगाने से बहुत फायदा होता है। प्रतिदिन सुबह शाम आधा चम्मच रस बराबर मात्रा में शहद के साथ लेने से खून की खराबी दूर हो जाती है तथा खून साफ हो जाता है। करेले को खून को साफ करने में काफ़ी सहायता करता है। यदि त्वचा रोग हो तो रक्त शुद्धि है तो करेले का रस कुछ दिनों तक आधा आधा कप पीना लाभदायक होता है। अगर आपके चेहरे पर काफ़ी अधिक मात्रा में कील मुहासे हैं तो आप डेली करेले का जूस पिए, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा और आपका चेहरा भी साफ हो जाएगा। बात करते हैं अगले फ़ायदे की, जो कि है रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में। करेले में मौजूद खनिज और विटामिन शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हैं। इससे कैंसर जैसी बीमारी को मुकाबला किया जा सकता है और आपको कैंसर की बीमारी कभी नहीं होगी। यह कैंसर को रोकने में आपकी काफ़ी ज़्यादा सहायता करता है। करेले में मौजूद खनिज और विटामिन शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हैं, जिससे कैंसर जैसी बीमारी का मुकाबला भी किया जा सकता है। इसके अलावा बात करते हैं अगले फ़ायदे की, जो कि है पाचन शक्ति बढ़ाने में। करेला हमारी पाचन शक्ति को बढ़ाता है, जिसके कारण भूख बढ़ती है। करेला ठंडा होता है, इसलिए यह गर्मी से पैदा हुई बीमारियों के उपचार के लिए फ़ायदेमंद है। यदि पाचन शक्ति कमज़ोर हो तो किसी भी प्रकार करेले का नियमित सेवन करने से पाचन शक्ति मजबूत होती है। करेले की तासीर ठंडी होती है, यह पचने में हल्का होता है, इससे पेट साफ होता है। इसके अलावा बात करते हैं अगले फ़ायदे की, जो कि है जोड़ों का दर्द। गठिया या जोड़ों के दर्द में करेले की सब्जी खाने और दर्द वाली जगह पर करेले के पत्तों के रस से मालिश करने से आराम मिलता है। अगला फ़ायदा है उल्टी दस्त। करेले के तीन बीज और तीन काली मिर्ची को घिसकर पानी मिलाकर पिलाने से उल्टी दस्त बंद हो जाते हैं। इसके अलावा करेले के रस में थोड़ा पानी और काला नमक मिलाकर सेवन करने से तुरंत लाभ मिलता है। अगला फ़ायदा है मोटापा। करेले का रस और एक नींबू का रस मिलाकर सुबह सेवन करने से शरीर में उत्पन्न टॉक्सिन्स और अनावश्यक वसा कम होती है और मोटापा दूर होता है। करेले में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। यह शरीर के मेटाबॉलिज्म और पाचन तंत्र को बेहतर बनाता है, जिससे वजन कम करने में मदद मिलती है। अगला फ़ायदा है पथरी में। पथरी रोगियों को दो करेले का रस पीने और करेले की सब्जी खाने से आराम मिलता है। इससे पथरी गलकर बाहर निकल जाती है। 20 ग्राम करेले के रस में शहद मिलाकर पीने से पथरी गलकर पेशाब के रास्ते निकल जाती है।
इसका अगला फ़ायदा है हैजे में राहत। हैजे के रोगी को करेले के रस में प्याज का रस और कुछ बूंदे नींबू का रस मिलाकर लेना लाभदायक है। ताज़ा करेला कुचलकर इसमें हल्का नमक डालकर हैजे के रोगी को दे। दो तीन बार लेने से उल्टी दस्त बंद हो जाते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स बात करते हैं अगले फायदे की, जो कि है खूनी बवासीर। करेले और पत्तों का रस एक चम्मच शक्कर मिलाकर पीने से खूनी बवासीर में आराम मिलता है। बवासीर होने पर एक चम्मच करेले के रस में आधा चम्मच शक्कर मिलाकर एक महीने तक प्रयोग करने से बवासीर की शिकायत समाप्त हो जाती है। अगला फायदा है सिर दर्द में। सिर दर्द होने पर करेले का रस लेप की तरह काम करता है। अगर आप करेले के रस को अपने सिर पर लेप की तरह लगाएंगे तो इससे आपको जल्दी आराम मिलेगा। इसके अलावा बात करते हैं अगले फ़ायदे की, जो कि है मुंह के छाले। मुंह में छाले होने पर करेले के रस का कुला करना फ़ायदेमंद है। मुंह में छाले होने पर करेले के रस को गर्म करके उसमें पिसी हुई फिटकरी डालकर कुला करने से छाले ख़त्म हो जाते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपके पेट में कीड़े पड़ गए हैं तो यह उसमें भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। एक बड़ा चम्मच करेले की पत्तियों के रस को एक गिलास छाछ में मिलाकर लेने से पेट के कीड़े से छुटकारा मिल जाता है। यह लीवर को ताकत देता है। इसके अलावा अगर आपके पेट में कब्ज़ रहती है तो यह उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगला फ़ायदा है पीलिया। पीलिया रोगियों के लिए भी करेला बहुत ही अच्छा है। अगर जिस किसी को भी पीलिया है तो उसके लिए करेले का रस बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। पीलिया और मलेरिया जैसे बुखार में करेले को पीसकर निकाले गए रस को दिन में दो बार पिलाना चाहिए। पीलिया में कच्चा करेला पीसकर खाना फ़ायदेमंद है। लीवर से संबंधित बीमारियों के लिए तो करेला रामबाण औषधि है। तो देखा फ्रेंड्स आपने, ये थे करेले के फ़ायदे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।